नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं Deepak कुमार साहू, प्रयागराज, उत्तर प्रदेश से। आप सब जानते हैं कि लोकसभा का चुनाव होने वाला है 19 अप्रैल से 2 जून के बीच में। जैसे ही निर्वाचन आयोग लोकसभा के चुनाव की घोषणा कर देता है या किसी भी चुनाव की घोषणा कर देता है तो आचार संहिता लागू हो जाती है चुनाव की घोषणा की तारीख से। तो आचार संहिता का मतलब होता है कि कुछ नियम बनाए जाते हैं, उस नियम के दरमियान ही लोगों को रहना होता है। वो राजनीतिक पार्टियां भी हो सकती हैं, वो सामान्य व्यक्ति भी हो सकते हैं, वो अधिकारी भी हो सकते हैं, कर्मचारी भी, कोई भी हो सकते हैं। सबके लिए एक गाइडलाइन जारी होती है कि ऐसा ऐसा आपको करना है, इसके अगेंस्ट नहीं जाना है। तो जो लोग चुनाव लड़ते हैं उनमें तो है ही कि वो किस तरह की बातें नहीं बोलेंगे, धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे वोट नहीं मांगेंगे। लेकिन जो आम आदमी हैं उनके लिए भी ये कुछ नियम हैं। जैसे आप 50000 रुपये से ज़्यादा लेकर के ट्रेवल नहीं कर सकते, यानी आप अगर आपकी जेब में 50000 रुपये भी है और आपको कोई भी पुलिस अधिकारी पकड़ता है और आप सही कारण नहीं बता पाते कि मेरे पास 50000 रुपये क्यों है, तो आपको जेल हो सकती है, यानी आपको जवाब देना पड़ेगा, आप पकड़े जाएंगे, जुर्माना लगेगा, पैसा जब्त हो सकता है। तो आपको उचित कारण बताना पड़ेगा कि क्या आप किस कारण से आप ये पैसा लिए हैं, कहाँ ले जा रहे हैं। आपके जेब में आपकी आइडेंटिटी कार्ड होनी चाहिए, जैसे कि आधार कार्ड, निर्वाचन कार्ड, ताकि आपका परिचय हो सके उससे कि आप फला व्यक्ति हैं। तो आप जब भी इस समय ट्रेवल करें, यात्रा करें, आपकी जेब में आपका आधार कार्ड ज़रूरी है, होना चाहिए। कोई भी अगर आपकी पासपोर्ट बना है तो पासपोर्ट, निर्वाचन कार्ड बना है तो निर्वाचन कार्ड, जो भी आपकी आईडी प्रूफ हो वो भी साथ में होनी चाहिए। और कोशिश करें कि कम से कम पैसा लेकर के चलें। यही नहीं, अगर कोई महिलाएं हैं वो अधिक जेवर का इस्तेमाल की हैं, गहना पहनी है अगर ज़्यादा, तो उनसे भी पूछताछ हो सकती है, पुलिस अधिकारी पूछ सकते हैं कि आपको इतना ये कहाँ से मिला, भले वो आपकी ही प्रॉपर्टी है, आपकी ही संपत्ति है, तो क्या हुआ। तो जब तक चुनाव होने वाला है, चुनाव होगा, तब तक आचार संहिता लागू होगी, लागू रहेगी और तब तक हमें आपको सभी को इसके दायरे में रहना होगा, रहना पड़ेगा। आप किसी भी पार्टी का प्रचार भी नहीं कर सकते कि कहीं बैठ करके एक ग्रुप में आप किसी भी पार्टी का डिस्कस करें, चर्चा करें या सार्वजनिक मंच से खुलेआम घोषणा करें, ये आप नहीं कर सकते। ना ही सोशल मीडिया से किसी का प्रचार कर सकते हैं। प्रचार करने के लिए अलग से गाइडलाइन है, जो किसी भी पार्टी का उम्मीदवार है वो प्रचार करेगा, अपनी बात बताएगा। लेकिन एक आम इंसान अपना विचार व्यक्त कर सकता है, लेकिन किसी दूसरे को सार्वजनिक रूप से वोट देने के लिए प्रेरित नहीं कर सकता। इसके साथ साथ अगर मान लीजिए कि आपके पास शस्त्र है, जैसे कि बंदूक है, रिवाल्वर है, कुछ भी है, कोई भी हथियार है उसको अब थाने में जमा कराना पड़ेगा, उसको लेकर के आप नहीं चल सकते। अगर उसको लेकर के चलते हैं तो भी आप पकड़े जाएंगे और आपका चालान कटेगा, आप पे जुर्माना हो सकता है। तो उसको आप घर में रखिए और जब जमा कराने की बारी आई तो आप जमा करिए उसको। उसको आप, क्योंकि एक जब आपके यहाँ वोटिंग होगी, छः सात चरणों में चुनाव है, तो जब आपके यहाँ वोटिंग होगी तो उसे कुछ दिनों के पहले पूरा लाइसेंस जो है वो रद्द नहीं होता है, लाइसेंस रहता है, लेकिन जितने भी आर्म्स होते हैं वो सारे थाने में जमा करा लिए जाते हैं। और ज़रूरी होता है लड़ाई झगड़ा ना हो, दंगा ना हो, इसके मद्देनज़र रखते हुए ऐसा किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, आप जब भी ट्रेवल करेंगे कम से कम पैसा लेकर के आप चलेंगे। आप अधिक यूपीआई में ट्रांसफ़र भी नहीं कर सकते, मोबाइल से भी ज़्यादा पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर सकते कि आप, यानी 50000 रुपये से कम कोई दिक्कत नहीं है, 50000 रुपये या फिर उससे ज़्यादा अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं तो आप दायरे में आ सकते हैं, आप पर जांच हो सकती है, आपको उचित कारण बताना पड़ सकता है। अगर आप ज़मीन की रजिस्ट्री कराते हैं तो भी आप अधिक से अधिक ऑनलाइन ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। 50000 से लेकर के 10 लाख के बीच में जो भी आप ट्रांसफ़र करेंगे वो सब गाइडलाइन के अनुसार होना चाहिए। उचित कारण बताना पड़ेगा कि ये पैसा कहाँ जा रहा है, किसके नाम चेक काटा गया है, ये सारा विवरण डिटेल होना चाहिए आपके पास। तो यही एक खबर थी जो मुझे आपको देनी थी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।